Bharat को विश्व में दूध का सबसे बड़ा उत्पादक बनाने में सबसे बड़ा योगदान है Milk City Anand का, और यहीं पर स्थित है Dr. Verghese Kurien की दूरदर्शिता का प्रमाण Vidya Dairy. विश्व में दूध का सबसे बड़ा उत्पादक बनने के लिए आवश्यकता है न केवल ज़्यादा से ज़्यादा दूध उत्पादन की, लेकिन ट्रेंड डेयरी टेक्नोलॉजिस्ट की भी। और इसी ज़रूरत को पूरा करने के लिए 1994 में विश्व में श्वेत क्रांति लाने वाले Dr. Verghese Kurien के हाथों इसका उद्घाटन हुआ। जैसे पंच तत्वों से सृष्टि का निर्माण हुआ था, उसी प्रकार Vidya Dairy के जन्म में भी 5 संस्थाओं ने अहम भूमिका निभाई। Anand एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी ने Vidya Dairy की स्थापना के लिए 20 एकड़ की जमीन दी, Amul ने दूध उपलब्ध कराया, GCMMF ने दूध, दही आदि बेचने के लिए मार्केट दिया, NDDB ने डेयरी के निर्माण और उपकरणों के लिए ग्रांट दी और SMC college of dairy science के विद्यार्थियों ने Vidya Dairy को एक अनूठी संस्था का दर्जा दिया, जो for the students, by the students और ऑफ the students है। Vidya Dairy एक स्टूडेंट्स ट्रेनिंग डेयरी होने के साथ साथ एक कॉमर्शियल डेयरी भी है और सभी ISO standard से सर्टिफाइड है, जैसे ISO 9001 quality management system, ISO 22000 food safety management system, ISO 14001 environment management system, ISO 45001 occupational health and safety,
ISO 50001 energy management system से प्रमाणित होने की प्रक्रिया अभी जारी है।
साथ ही Vidya Dairy की मेहनत और सक्षमता को सराहना देने के लिए इसे अनगिनत पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है, जैसे DL Shah quality award, best kaizen award, Baroda productivity council द्वारा इत्यादि। चलिए अब चलते हैं Vidya Dairy की यात्रा पर। आसपास के क्षेत्रों से मंडलियों द्वारा इकट्ठे किए गए दूध को Amul dairy insulated road tankers द्वारा Vidya Dairy तक पहुंचाती है। टैंकर आते ही दूध की गुणवत्ता की जांच की जाती है, जिसमें fat, SNF, acidity, temperature, COB जैसे टेस्ट करने के बाद ही दूध को प्रोसेस किया जाता है। Vidya Dairy की प्रक्रमण क्षमता 2 लाख लीटर प्रति दिवस है। दूध को प्रोसेस करने के बाद पाश्चराइज्ड मिल्क साइलो में स्टोर किया जाता है। मिल्क प्रोसेसिंग के लिए Vidya Dairy के पास आधुनिक उपकरण जैसे क्रीम सेपरेटर, होमोजेनाइजर, पाश्चराइजर और टर्बो ब्लेंडर भी उपलब्ध है। इन संचालनों को सरल व तेज बनाने के लिए SCADA supervisory control and data acquisition का उपयोग किया जाता है, जो इन संचालनों को सेमी ऑटोमेटिक स्वरूप देता है। अलग अलग सेक्शन में इस्तेमाल किए जाने वाले उपकरणों, पाइपलाइन, टैंक इत्यादि की सफाई के लिए Vidya Dairy के पास centralised clean in place system मौजूद है। इसमें इस्तेमाल होने वाले सफाई रसायन जैसे एसिड व लाई को बल्क टैंक में स्टोर किया जाता है, जिसका उपयोग करके एसिड सॉल्यूशन और लाई का सॉल्यूशन बनाकर पूरे प्लांट में CIP की जाती है। मार्केट में बढ़ती प्रतिस्पर्धा और डिमांड को पूरा करने के लिए डेयरी में ऑटोमेशन अत्यंत महत्वपूर्ण है। विद्यार्थियों को ऑटोमेशन सेक्शन में टेम्परेचर कंट्रोलिंग डिवाइस जैसे RTD, thermostat, level व pressure controlling device, motor, starter, वे ब्रिज, अलग अलग वाल्व्स तथा इसी प्रकार के अनेक उपकरणों से परिचित करवाया जाता है। प्रोसेस सेक्शन द्वारा प्रोसेस किए हुए दूध को पैकिंग सेक्शन में फॉर्म, फिल, सील मशीन द्वारा अलग अलग पैक साइज में पैक किया जाता है तथा उन्हें क्रेट्स में भरकर कोल्ड स्टोर में 4 डिग्री सेल्सियस पर स्टोर किया जाता है। नियमित अंतराल पर पाउच के वजन, सीलिंग और लीकेज की जांच की जाती है। पैकिंग सेक्शन में विद्यार्थियों को पैकिंग मशीन का संचालन, उसके विभिन्न अंग और उनके कार्यों के बारे में बताया जाता है। साथ ही पैकेजिंग फिल्म के वपराश व लॉस को नियमित रूप से निगरानी करना भी सिखाया जाता है। Vidya Dairy के चीज सेक्शन में चेडार चीज बनाया जाता है। सर्वोत्तम गुणवत्ता वाला चीज बनाने के लिए हर प्रक्रिया को कुशलता से पूर्ण करना अत्यंत आवश्यक है। चीज बनाने के लिए दूध को कल्चर व रेनेट की मदद से जमाया जाता है और इसके बाद वर्किंग टेबल पर चेडारिंग की जाती है, जिसमें ब्लॉक्स को पलटकर मॉइस्चर और एसिडिटी एडजस्ट की जाती है। चीज बन जाने पर कोल्ड स्टोर में 8 से 10 डिग्री सेल्सियस पर रखा जाता है। अगले दिन इन चीज ब्लॉक्स के मॉइस्चर, सॉल्ट, पीएच जैसे टेस्ट किए जाते हैं। दही सेक्शन में मस्ती दही व कड़ी दही जैसे प्रोडक्ट बनाए जाते हैं। दही सेक्शन में दूध को पाश्चराइज करके स्टार्टर कल्चर की मदद से दही बनाया जाता है, जिन्हें विभिन्न पैक साइज में पैक करके 37 से 42 डिग्री पर इंक्यूबेट किया जाता है और पीएच आने पर दही को कोल्ड स्टोर में ट्रांसफर किया जाता है। दही के स्वाद और गुणवत्ता को मेंटेन रखने के लिए नियमित रूप से पीएच की जांच करना एक महत्वपूर्ण प्रणाली है। दही के पाउच का नियमित रूप से वजन किया जाता है तथा लीकेज और फिल्म लॉस भी जांचा जाता है। अत्यधिक बची हुई क्रीम से Vidya Dairy में घी बनाया जाता है। सर्वप्रथम क्रीम को कंटिन्यूअस बटर मेकिंग मशीन द्वारा बटर में तब्दील किया जाता है। उसके बाद उस बटर को मेल्ट कर 110 से 112 डिग्री पर घी बॉयलर में गर्म किया जाता है। इस घी को 500 ml तथा 1 लीटर के पाउच में भरा जाता है। Vidya Dairy में एगमार्क स्पेशल ग्रेड का घी बनाया जाता है। साथ ही इस घी में moisture, FFA, RMPV value, BR reading इत्यादि को जांचा जाता है। घी बनाने के दौरान हर कदम पर सर्वाधिक फैट रिकवरी करने की कोशिश की जाती है। क्वालिटी एश्योरेंस लैब में पाउच मिल्क से लेकर चीज़, दही, घी, आइसक्रीम जैसे सभी प्रोडक्ट्स की गुणवत्ता की जांच की जाती है और साथ ही इन सभी प्रोडक्ट्स के FSSAI द्वारा दिए गए केमिकल और माइक्रोबायोलॉजिकल स्टैंडर्ड्स की पूर्ति भी की जाती है। इन प्रणालियों को कम से कम गलतियों तथा तेज गति में पूरा करने के लिए Vidya Dairy के QA lab में आधुनिक उपकरण उपलब्ध है, जैसे FT3, मिल्कोस्कैन, गैस क्रोमेटोग्राफी आदि। साथ ही हर प्रकार के रॉ मटेरियल, सेमी फिनिश्ड और फिनिश्ड प्रोडक्ट्स की जांच भी QA lab द्वारा की जाती है। Vidya Dairy के नव परिवर्तनशील VISION और MISSION को सराहना देते हुए राष्ट्रीय कृषि विकास योजना के अंतर्गत आइसक्रीम प्लांट का निर्माण किया गया। आइसक्रीम सेक्शन में ice cream mix preparation, colour व फ्लेवर मिक्सिंग, तथा फ्रीजिंग जैसे संचालन किए जाते हैं। आइसक्रीम प्लांट की कई विशेषताओं में से एक है एक्सट्रूजन लाइन। एक्सट्रूजन लाइन में मौजूद मोल्ड की मदद से आइसक्रीम को अलग अलग आकार प्रदान किए जाते हैं। एक्सट्रूजन लाइन पर रोल कट, कसाटा और स्टिक वैरायटी फंडू बनाई जाती है। आइसक्रीम बनाने के दौरान आइसक्रीम मिक्स, आइसक्रीम और रॉ मटेरियल का केमिकल व माइक्रोबायोलॉजिकल एनालिसिस भी किया जाता है। विद्यार्थियों को मार्केट डिमांड और कंज्यूमर हैंडलिंग से परिचित कराने के लिए उन्हें विद्या आउटलेट तथा विद्या शॉप पर ट्रेनिंग दी जाती है। इसमें विद्यार्थी स्टॉक रखने, ऑर्डर करने से लेकर दूध और बाकी प्रोडक्ट्स की सेलिंग और बिल की एंट्री स्वयं करते हैं। इससे विद्यार्थियों को मिल्क व मिल्क प्रोडक्ट्स के बारे में ही नहीं बल्कि उनके शेल्फ लाइफ, डिमांड और सेल्स के बारे में भी जानकारी मिलती है। किसी भी डेयरी के संचालनों के लिए आवश्यकता है यूटिलिटीज़ की। इंजीनियरिंग सेक्शन के अंतर्गत बॉयलर, रेफ्रिजरेशन, सब स्टेशन और एफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट की जानकारी दी जाती है। संपूर्ण डेयरी में गर्म पानी तथा स्टीम पहुंचाना बॉयलर सेक्शन द्वारा ही मुमकिन किया गया है। रेफ्रिजरेशन सेक्शन की मदद से milk, butter milk, ice cream तथा चीज़ कोल्ड स्टोर का तापमान मेंटेन किया जाता है। सब स्टेशन द्वारा संपूर्ण डेयरी में विद्युत ऊर्जा पहुंचाई जाती है, जिसकी मदद से ही सभी उपकरणों का संचालन मुमकिन हो पाता है। साथ ही डेयरी में उपयोग किए गए पानी को स्वच्छ करना एफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट द्वारा किया जाता है। दूध व दूसरे फ्रेश प्रोडक्ट्स की मार्केटिंग Vidya Dairy द्वारा की जाती है, जिसके लिए Vidya Dairy द्वारा डीलर अपॉइंट किए गए हैं और APO भी खोले गए हैं। दूध का ट्रांसपोर्टेशन भी Vidya Dairy द्वारा संभाला जाता है। डिस्पैच एक्टिविटीज जैसे क्रेट्स की गिनती और व्हीकल्स की साफ सफाई, स्टॉक चेकिंग भी मार्केटिंग सेक्शन द्वारा की जाती है। कंज्यूमर डिमांड के हिसाब से ही दूध व फर्मेंटेड प्रोडक्ट्स के लिए इंडेंट बनाया जाता है। साथ ही बेचे गए प्रोडक्ट्स का बिल भी मार्केटिंग सेक्शन द्वारा बनाया जाता है। डेयरी के संचालन में एडमिनिस्ट्रेशन सेक्शन की भी अहम भूमिका है। एडमिनिस्ट्रेशन सेक्शन में विद्यार्थियों को किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के स्ट्रक्चर, दी जाने वाली छुट्टियां, सैलरी व सैलरी स्ट्रक्चर, विभिन्न प्रकार के दिए गए बेनिफिट्स, किसी कंपनी की रिक्रूटमेंट पॉलिसी के बारे में बताया जाता है। साथ ही डेयरी में काम करने वाले वर्कर, लेबरर, उनको दिए जाने वाले वेतन, बेनिफिट्स तथा दूसरे कानूनों के बारे में भी बताया जाता है। फाइनेंस, अकाउंट्स, परचेज व स्टोर कमर्शियल सेक्शन का हिस्सा है। Purchase section raw material, packing material, spares आदि की खरीदारी के लिए जिम्मेदार है। स्टोर सेक्शन इन सभी को यूजर डिपार्टमेंट तक पहुंचाता है और फाइनेंस सेक्शन इन सभी के पेमेंट और बिल बनाने का कार्य करता है।
जैसे आप सबने देखा कि Vidya Dairy के सभी विभाग में हमने हमारी ट्रेनिंग प्राप्त की है और उससे हमें बहुत कुछ सीखने का अवसर भी प्राप्त हुआ है। Vidya Dairy में हमें ट्रेनिंग के उपरांत दूसरी कई गतिविधियों में शामिल किया जाता है, जैसे कि external training, guest lecture, IDA और IDF जैसे सम्मेलन का हिस्सा बनाया जाता है और त्योहारों का उत्सव भी मनाया जाता है। तो आओ चलो अब हम अपना ये सफ़र आपको बताते हैं। हमें Vidya Dairy के माध्यम से MIT Mansi institute of training ji Mehsana एवं Amul dairy, Amul chocolate plant, Amul cheese plant Khatraj में भी ट्रेनिंग प्राप्त करने का अवसर मिलता है। हमें Vidya Dairy एवं कॉलेज द्वारा अंतर्राष्ट्रीय डेयरी महासंघ जो दिल्ली में हुआ था एवं भारतीय डेयरी सम्मेलन जो गांधीनगर में हुआ था उसमें जाने एवं उसका हिस्सा बनने का भी अवसर प्राप्त हुआ था। हमने यहाँ स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस भी मनाया, जिसमें स्टूडेंट्स द्वारा रंगोली एवं ध्वजारोहण भी किया गया था। और फिर हमने Dr. Verghese Kurien सर, जो श्वेत क्रांति के पिता के नाम से जाने जाते, उनके जन्मदिन के अवसर पर इरमा द्वारा आयोजित साइकिल रैली का हिस्सा बने एवं उनका स्वागत करने के लिए स्टूडेंट्स द्वारा एक भव्य एवं आकर्षित रंगोली भी बनाई गई थी। खुद को और अपने आसपास के साथी कर्मचारियों को सुरक्षित रखना काफ़ी महत्वपूर्ण बात होती है, इसलिए Vidya Dairy में सेफ्टी डे मनाया, जिसमें हमें आपातकालीन स्थिति का सामना करना सिखाया और फिर फायर मॉक ड्रिल भी की गई थी, जिससे स्टूडेंट्स व कर्मचारी जागरूक हो। शारीरिक स्वास्थ्य के साथ साथ मानसिक स्वास्थ्य भी आवश्यक है, इसलिए Vidya Dairy हॉस्टल में हमने योग दिवस भी मनाया था। हमने हमारे पूरे Vidya Dairy परिवार के साथ डेयरी डे भी मनाया, जिसमें स्टूडेंट्स द्वारा सजावट एवं सांस्कृतिक कार्यक्रम जैसे डांस, ड्रामा, गरबा का आयोजन किया था। हमने अभी तक सारे त्यौहार अपने परिवार के साथ मनाए, पर इस साल हमने ये सारे त्यौहार Vidya Dairy परिवार के साथ मनाए, जैसे कि ब्रह्मा कुमारी बहनों के साथ रक्षाबंधन, फिर 10 दिन के लिए गणपति जी स्थापना और उनका विसर्जन किया। उसके साथ साथ नवरात्रि में गरबे भी किए और फिर दिवाली में दीप प्रज्वलित और रंगोली भी की थी। तो इस तरह हमने हमारा ये पूरा वर्ष पढ़ने एवं ट्रेनिंग के साथ सभी त्यौहार भी बहुत अच्छे से मनाए।
Vidya Dairy में प्रशिक्षण पाने वाले विद्यार्थियों के आवास और भोजन की व्यवस्था के लिए विद्या हॉस्टल और मेस की सुविधा भी उपलब्ध कराई गई है।
विद्यार्थियों को Hands on training देकर Vidya Dairy ने न केवल Verghese Kurien द्वारा देखे गए सपने को साकार किया, बल्कि इंडियन dairy industry के बीच अपनी एक अलग पहचान बनाई।